हेलो दोस्तों, welcome back to my kitchen. तो आज बनाया है मैंने एक बहुत ही नई रेसिपी। क्या आप इसे देखकर बता सकते हैं ये कौन सी रेसिपी है? वैसे तो कटलेट लिखा है मैंने थंबनेल पे, पर आप इसकी मेन ingredients अगर जान पाएँ तो कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएँ। ये देखिए, ये बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरा सा और साथ ही बहुत हेल्दी नाश्ता है ये। आप इसे ब्रेकफास्ट में आसानी से बनाकर पूरे परिवार को खिला सकते हैं। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि इसी तरह की आसान और स्वादिष्ट रेसिपी आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेगी। तो देखिए दोस्तों, ये पोहे की रेसिपी है। पोहे को मैंने इस तरह से न्यू मेथड से बनाया है। तो इसके लिए बाउल में एक से डेढ़ कप के लगभग पोहे लेंगे और इसे पानी से धोकर अच्छी तरह साफ़ कर लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, पोहे को मैंने अच्छी तरह से धोकर साफ़ कर लिया है। अब इस पोहे में दो से तीन चम्मच सरसों तेल मिलाएँगे। सरसों तेल एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा और इसके साथ मिलाएँगे थोड़ी सी हरी मिर्च। और अब इसके साथ मिलाएँगे छोटे टुकड़ों में कटा हुआ एक प्याज, स्वाद अनुसार नमक और साथ ही मिलाएँगे कटा हुआ हरा धनिया। और अब इसके साथ मिलाएँगे देगी लाल मिर्च का पाउडर और टेस्ट मेकर मिला सकते हैं। अगर आप पसंद करते हैं टेस्ट मेकर तो आप दे सकते हैं। अब इसमें उबले हुए दो आलू मिलाएँगे और इसे अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसे अच्छी तरह मैश कर लेना है, जैसे कि एक डो का आकार ले लें। तो इस पोहे में हमने दो आलू मिलाए थे, इसलिए एक चम्मच सरसों का तेल और मिलाएँगे ताकि फ्लेवर और अच्छा आ जाए। अब इसे हाथों में लेकर इसे कटलेट का आकार देंगे। ये देखिए, कुछ इस तरह से कटलेट बना लें। हाथों में हल्का पानी लगाकर कटलेट तैयार करें। ये देखिए, सभी कटलेट को मैंने बना लिया है। अब कटलेट को कवर करने के लिए चूड़े को ग्राइंड कर लेंगे और इसका एक पाउडर बना लेना है। ये देखिए, पाउडर बनकर तैयार है। अब एक बाउल में
दो बड़े चम्मच चावल का पाउडर, नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर और पानी डालकर एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेना है।
ये देखिए, पेस्ट बनकर बिल्कुल तैयार है। ज़्यादा गाढ़ा पेस्ट नहीं बनाना है। अब इसमें तैयार किए हुए कटलेट को डीप करेंगे और चूड़े के पाउडर के साथ कवर अप करके इसे गर्म तेल में फ्राई कर लेना है। ये देखिए, इस तरह से पूरे कटलेट को अच्छी तरह कवर कर लें और दूसरी ओर कढ़ाई में तेल गर्म कर लें। अब इसमें एक एक कर कटलेट को डालें और सुनहरा होने तक इसे फ्राई कर लेना है। अब इस कटलेट को और एक अच्छा फ्लेवर देने के लिए आप कोई भी टेस्ट मेकर, pasta masala या फिर मैगी मसाला का इस्तेमाल कर कटलेट को इसमें डालेंगे और पाउडर से अच्छी तरह गार्निश कर लेंगे ताकि इसका फ्लेवर कटलेट में आ जाए। तो इस तरह की यूनिक कटलेट की रेसिपी एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही स्वादिष्ट बना है, क्रिस्पी और क्रंची। अब इसे धनिया पत्ता के साथ गार्निश करें और टमाटो सॉस के साथ गर्मा गर्म परोसें।